दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरे में 5G activate हो गया airtel के नंबर पे, लाइव यहाँ पे रन कर रहा है।
airtel के नंबर की 5G data unlimited जो फ्री हमें मिलती है वो काम नहीं कर रही है, तो हम कैसे इसे ठीक करें, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, यानी Airtel 5G data not working वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें। जियो वाले अच्छे से आनंद ले रहे हैं, लेकिन airtel में जो समस्या आ रही है कि काम नहीं कर रहा है, इसके लिए दो तीन रीजन है। जैसे कि airtel के कुछ टर्म एंड कंडीशन है और जो सेटअप का प्रक्रिया है एयरटेल thanks app में यह थोड़ा सा कठिन है। तो यह सारा कुछ ना क्लियरली मैं आपको बताऊँगा और लाइव करके आपको दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद यह प्रॉब्लम आपकी फिक्स हो जाएगी और airtel की 5G चलने लगेगी। आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन है कि कंपनियां देना बंद कर दी हैं डेटा ऑफर वगैरह, ऐसा नहीं है दोस्तों। सभी मतलब यहाँ पे जितने सारे टेलीकॉम कंपनियां हैं सभी में आपको पता है कि airtel और जियो के पास 5G service चल रही है। तो इन लोगों का कहना है ना कि जब तक यहाँ पे हर एक एरिया में अपना मतलब 5G service दे नहीं देंगे तब तक अनलिमिटेड वाला डेटा हम लोग को देते रहेंगे। तो अभी कुछ एरिया में बाकी है, काम चल रहे हैं, तो जब तक नहीं कंप्लीट होगा तब तक हम लोग के लिए बेटर है, सर्विस मिलती रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
आइए बताते हैं कि airtel की 5G नहीं वर्क कर रही है तो कैसे काम करेगी, इसके बारे में डिटेल से बताते हैं और लाइव एक्टिवेट करके भी दिखाते हैं। तो देखिए इनका कुछ टर्म एंड कंडीशन है जिसे फॉलो करना आपको बहुत ही ज़रूरी है। तो पहला तो है दो सौ उनतालीस रुपये का आप में के सिम में रिचार्ज होना चाहिए, number one condition. Number two condition यह है ना कि आपका मोबाइल फ़ोन 5G होना चाहिए, उसके बाद आप आसानी से इसका लाभ ले पाएंगे। तो आइए मैं आगे बढ़ता हूँ और एक एक बात आपको बताता हूँ और लाइव सारा कुछ करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहला काम यह करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आएंगे तो बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा, बट यहीं पर एक ऑप्शन होगा मोबाइल नेटवर्क का। मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और हम क्या करेंगे, अपने airtel वाली सिम पे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन होगा यहाँ पे प्रीफेयर्ड नेटवर्क टाइप का, इस पर क्लिक करेंगे और सबसे ऊपर एक ऑप्शन होगा five G, four G, three G, two G auto का, इसको इनेबल कर देंगे, चालू कर देंगे। उसके बाद एक ऑप्शन होगा एक्सेस पॉइंट नेम का, हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद कोने पर थ्री डॉट होगा, इस पर क्लिक करके रीसेट एक्सेस पॉइंट करके रीसेट कर देंगे। इससे होगा क्या कि हमारी नई वाली एपीएन सेटिंग रिसीव हो जाएगी। रीसेट का ऑप्शन नीचे भी आपको कहीं दिख सकता है, उस पर क्लिक करके रीसेट कर लीजिएगा। अब इतना कर लेने के बाद बैक आना है और बैक आने के बाद गूगल के प्ले स्टोर में जाना है। सर्च बार में आपको लिख देना है एयरटेल thanks. जैसे एयरटेल thanks लिख के आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर यह एप्लीकेशन आपको दिखाई देगी, इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन करेंगे, ओपन करेंगे तो आप अपना मोबाइल नंबर भर दीजिएगा, उस पर एक ओटीपी आएगी, ओटीपी डाल दीजिएगा और इस ऐप में आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद कुछ ऐसा ही पेज आपके सामने दिखाई देगा। इस पेज पर आपको नीचे की तरफ स्लाइड करना है, ठीक है।
और यहीं पर एक ऑप्शन होगा शॉर्टकट के नाम से, और शॉर्टकट के नीचे एक ऑप्शन होगा 5G plus claim unlimited 5G data, और इसके आगे एक तीर आपको दिखाई दे रही होगी। सिंपल है, इसी तीर पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे तीर पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसी स्पेसिफिकेशन आएंगे जिसे मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहूँगा, और इसी की मदद से आपका यहाँ पे 5G enable हो पाएगा, 5G चल भी पाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे, यह ओपन हो रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और आपके सामने सारा कुछ लाइव खुल रहा है। आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि यहाँ पर थोड़ा सा स्टेप इसका कठिन है Airtel का, लेकिन यदि आप कर लेते हैं ना तो आपके मोबाइल फ़ोन में 5G अच्छे से एक्सेस होने लगेगी, रन होने लगेगी। जैसा कि देख सकते हैं चार्जेज वगैरह बिल्कुल जीरो रुपये है, लेकिन कुछ इनके स्पेसिफिकेशन है जिसे पढ़ना हमें ज़रूरी है। आपको बता दें, पहला इनका कंडीशन है कि यह ऑफर यह अपने 5G user को दे रहे हैं, ठीक है। नंबर टू कंडीशन ये है कि यह 5G data तभी काम करेगी जब आपके प्लान का लिमिट पूरा होगा, यानी डेढ़ जी बी दो जी बी जितना वाला प्लान का रिचार्ज आपने कराया है, जब वो ख़त्म होगा ना डेढ़ जी बी रोज़ वाला, तो डेढ़ जी बी जब खत्म होगा तब यह काम करना शुरू करेगा। तीसरा है unlimited 5G data can only be used in 5G network area. यह कह रहे हैं 5G network area आपके क्षेत्र में होना चाहिए तभी आपके मोबाइल फ़ोन में 5G पकड़ेगा। कैसे यह चेक करेंगे अभी मैं बता रहा हूँ कि आपके एरिया में 5G network है कि नहीं है। उसके बाद है this offer is available for all prepaid customer on unlimited recharge starting from two three nine. मैंने आपसे पहले ही कहा दो सौ उनतालीस या फिर उससे ऊपर का रिचार्ज होना चाहिए। अगला है this offer is available for all postpaid customer. यह कह रहे हैं यह ऑफर सभी पोस्टपेड कस्टमरों के लिए भी उपलब्ध है। अब आपको करना क्या है, सिंपल है, नीचे एक क्लेम नाउ की बटन है, इसी को दबा देंगे, एक्टिवेट हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी दबा दिया है इसलिए मेरा एक्टिवेटेड है, यह आखिरी स्टेप है। आप क्लेम नाउ पे दबा दीजिएगा। मैंने ऑलरेडी दबा चुका हूँ और मैं आपको दिखाना भी चाहूँगा कि मेरे में 5G चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, नीचे मैं आऊँगा, मेरे में 5G unlimited data बिल्कुल काम कर रहा है और 3 मई को यह एक्सपायर हो जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे रिचार्ज के साथ साथ ये चल रहा है, 3 मई को मेरा रिचार्ज खत्म होगा, 3 मई को ये भी ख़त्म हो जाएगा। तो आपको बताना चाहूँगा एक बात थोड़ा सा कि जैसे आप कैसे पता करेंगे कि आपके एरिया में 5G network है कि नहीं है, तो आपको Airtel के कस्टमर केयर एक सौ अंठानवे पे कॉल करना है और आपको अपना एरिया का पिन कोड बता देना है, वो बता देंगे कि आपके क्षेत्र में 5G है कि नहीं है। नंबर टू कंडीशन ये बताना चाहूँगा, Airtel की तरफ से कुछ रूल है कि आप में जब 5G activate हो जाए तो किसी को हॉट स्पॉट चालू करके वाईफाई कनेक्ट मत करवाइएगा, नहीं तो आपको ये सेवा देना बंद कर देंगे। और ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ हुआ होगा जैसा कि मैं जानता हूँ, लेकिन इसका सोल्यूशन भी है, अभी मैं आपको देता हूँ। नंबर थ्री कंडीशन यह आया है कि आप अनलिमिटेड 5G data का यूज नहीं कर सकते हैं। पहले ना मतलब क्या होता था कि एक महीने में जितना मन करे यूज करिए, लेकिन अब लिमिट लग गया है तीन सौ जी बी डेटा का, यानी पर डे दस जी बी डेटा आप यूज कर सकते हैं, तो काफ़ी बेटर तब भी है। आपको बता दें दोस्तों कि इतना सारा करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसे मान लीजिए आपने क्या किया था कि आ, किसी को हॉटस्पॉट दे दिया तो आपका बंद कर दिया गया था 5G, ठीक ना। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, बहुत सारे लोग इसी वजह से प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए हर महीने जब जब आप नया वाला रिचार्ज कराएंगे तब तब 5G ऑफर मिलता है, और जब अगले महीने आप 5G रिचार्ज करवाएंगे ना तो इसी में आके दोबारा से क्लेम करिएगा, फिर आप में सर्विस एक्टिवेट हो जाएगी। और आपको एक बात और बता दें कि यह नहीं है कि इस महीने आपने एक्टिवेट कर दिया तो हमेशा चलता रहेगा, नहीं, जब अगला रिचार्ज आप कराएंगे ना फिर एयरटेल थैंक्स ऐप में आके फिर क्लेम करिएगा तब जाके एक्टिवेट होगा, ठीक ना। तो हर रिचार्ज पे आपको ऐसे ऐसे करना है, नहीं तो लाभ नहीं ले पाएंगे। तो जानकारी अच्छी लगी होगी उम्मीद करते हैं। और मेरे में 5G अच्छे से चलने लगा, जैसा कि मैं जूम करके दिखाना चाहूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।